राइट, सो हेलो एवरिवन, वन्स अगेन, आई वेलकम ओल आफ यू इन गेटवे क्लासेज, तो AKTU, BTEC, फ़स्टर के जितने भी स्टुडेंट्स हैं, आप सभी के लिए, आज हमें स्टार्ट करने जा रहे हैं, एक सब्जेक्ट जिसका नाम है, है, Fundamentals of Mechanical Engineering, और इसका AKTU सब्जेक्ट कोड है, BME101, एंड BME201, है ना, 101 रहेगा, और समिस्टर के लिए, यानिके, फस्ट समिस्टर के लिए, और सेकेंड समिस्टर, यानिके, इवन समिस्टर के लिए, जो कोड रहने वाला है, that is, BME201, and my dear students, इस lecture series को हम एक हपता पहले भ दिया जाए, but my dear students, एक हपते तक हम क्या गर रहे थे, अपने notes को तयार कर रहे थे, जो भी हमारा syllabus reform हुआ है, अभी 2022 थेस में, बीटेक फस्टर के लिए, जो notes हमारे पहले थे, यहनों, जहां-जहां changes थे, यहनों, जिस भी unit में changes थे, कही minor changes थे, कही major changes थे, हमने पहले अपन दा new syllabus 2022-23 के हिसाब से आपको सारी चीजे मिलने वाली हैं, ठीक है, तो जैसे कि मैंने previous वीडियो में आपको, you know, detailed syllabus के बारे में बताया था, इस subject का, और बोला था हमने कि हम unit number 2 से start करेंगे, और साथ में unit number 1 को भी ले करके चलेंगे, है ना, तो unit number 2 का नाम है, you know, introduction to IC engines and electric vehicles, IC engine और electric vehicles के बारे में हम बात करेंगे, like, share और subscribe आप already कर ही चुके होंगे, चलो जी, तो ये है हमारा syllabus of unit number 2, ये unit number 2 का syllabus है, जिसमें हम लोग देखने वाले हैं, आज, you know, basic definition of IC engine, तो ये पुरा syllabus में already आपको previous वीडियो में दिखाए चुका हूँ, है ना, तो syllabus आपके पास होना है, कि पहले से classes चल रही है, है ना, एक महीने से classes चल रही है, तो उन्होंने पुराने वाला syllabus अगर mobile में download किया हुआ है, तो उसको आप delete कर दीजिए, है ना, अगर आपके पास गलत syllabus होगा, तो दिक्कत हो जाएगा, actually, बहुत परे बच्चे ऐसे होते हैं, वो teachers के contact में रहत है, classes कम करते हैं, तो उनको पता ही नहीं चलता है, है ना, बहुत दिनों के बात पढ़ते पढ़ते पता लगे का, अच्छा, यह तो syllabus ही change हो गया, है ना, तो नया syllabus आपके पास होना चाहिए, राइट, चलो, तो आज हमारा होने वाला है lecture number one, और lecture number one में, you know, what is our today's target, आज हम है, कौन से topics हम लोग cover करने वाले हैं, सबसे पहले देखेंगे हमें इंजन की definition, इंजन को हम कैसे define करते हैं, आपकी syllabus में लिखा पहले, उसके बाद देखेंगे कि इंजन की दो कौन सी main category होती है, उनको हम कैसे classify करते हैं, एक होता है आपका internal combustion engine और दूसरा होता है आपका external combustion engine जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, internal combustion engine को हम short में लिखेंगे ICE, that is, you know, internal combustion engine और external combustion engine क्या लिखेंगे हम लोग ECE, उसके बाद देखेंगे differences between ICE and ECE, और advantages and disadvantages of IC engine, IC engine के क्या नुकसान फायदे हैं, as compared to, you know, external combustion engine, चलो जी, तो start किया जाए, आज की class को start किया जाए, और, you know, AKTU BTEC faster के जितने भी students हैं, सभी को ये बात पता लग जानी चाहिए, कि gateway classes में, you know, as per the new syllabus 2022-13 के हिसाब से classes start हो चुकी हैं, तो मैं आप से उम्मेद करता हूँ, है ना, कि आप लोग अपने जो, आपके जो classmates हैं, या आपके college mates हैं, या फिर दूसरे college में, जो आपके batch mates हैं, है ना, AKTU BTEC faster के जितने भी students हैं, उनके साथ आप ये वीडियो जरूर शेर करेंगे, ताकि उनको भी पता लग सके, चलो जी, तो engine की definition, यहाँ पर हम देखेंगे, what is the definition of engine, my dear students, बहुत आसान तरीके से में आपको समझने का प्रयास कर रहा हूं, कि भई, आप अगर स् अंदर diesel engine लगा होगा, या petrol engine लगा होगा, है ना, तो diesel air के साथ क्या होता है, burn होता है, बोलो yes or no, तो जब engine के अंदर, जब engine के अंदर fuel क्या होता है, burn होता है, है ना, fuel की क्या होती है, burning होती है, है ना, fuel की क्या होती है बच्चो, burning होती है, समझना, fuel जो है, fuel क्या होगा, fuel burn लेट में चेज दा कलर, जब फ्यूल की बरनिंग होगी, तो फ्यूल की जो chemical energy होती है, फ्यूल की जो chemical energy होती है, वो thermal energy में convert हो जाती है, यानि कि heat produce होती है, जब आफ, इंजन के अंदर fuel जलता है, या engine के बहार भी fuel जलता है तो फ्यूल की chemical energy heat में produce होती है heat निकलती है वहां से उसको बोलते है thermal energy और यह thermal energy क्या होती है फर्दर convert होती है किसमे mechanical energy में है ना किसमे mechanical energy में कौन करता है इस काम को engine कौन करता है इस काम को engine तो एक बात बताना आप मुझे thermal energy एक energy की form है mechanical energy is also form of energy यानि कि energy की एक form दूसरी form में convert हो रही है कौन कर रहा है इस काम को engine तो engine एक ऐसी device है जो energy की एक form को दूसरी form में convert करता है जैसे chemical energy thermal energy में convert होई और thermal energy फर्दर mechanical energy में convert होई आप चाहो तो mechanical energy का मतलब है जब कोई shaft रोटेट कर रही होती है दीरी दीरी आगी सारी चीचे समझ भाजाएंगी अगर को shaft रोटेट कर रही है अगर को shaft rotate कर रही है इसका मतलब mechanical energy मिल रही है और इसी shaft से अगर आप generator लगा दें तो यह mechanical energy फर्दर आप चाहो तो electrical energy में convert कर सकते हो electricity produce कर सकते हो तो देखो क्या लिखा हुआ engine की definition it is a device which converts one form of energy into another form of useful energy energy की एक form को दूसरी form में convert करती है एक device जिसका नाम है engine है ना अगर हम classification की बात करें अगर हम बात करें कि engine की दो कौन सी main category होती है तो combustion के basis पे हम दो category में classify कर सकते हैं है ना based on combustion देखो based on combustion combustion के basis पे engine are classified into internal combustion engine that is IC engine and external combustion engine that is EC engine and my dear students video lecture को आगे you know further proceed करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि यह जो notes है इस subject जो notes है mechanical के जो notes है या इसके अलाबा और भी कई सारे subject जो है काट होने वाले हैं धिरे-धिरे करके है ना सभी के notes आपको मिलेंगे get you know gateway classes app के अंदर अभी तक अगर आपने gateway classes का app download नहीं किया है तो Google Play Store पे जाए और सर्च कीजिए gateway classes या नीचे description में comment box में आपको app का link मिल जाएगा you know link के माध्यम से भी आप you know gateway classes का app download कर सकते हैं from Google Play Store दूसरी चीज यहां पर जो हम notes आपको provide करा रहे ना इस इन जितने भी subjects हैं हमारे हम चाहते तो बहुत पहले classes start कर सकते थे लेकिन हमने क्या किया है syllabus के syllabus के हिसाब से बनाए और उसको इतना simplify करें याद करना आसान हो जाए ना कि बच्चे एक बार उसको read करें exam से पहले तो वह याद हो जाए और exam तक याद रहे है ना इस तरह से बनाए जाए उसके अंदर कुछ combustion engine यहां पर एक animation में आपको दिखाऊंगा इस animation के बस इस animation को दिमाग में डालने ना इसी animation से आपको बहुत सारी चीज़े समझ में आने वाली हैं देखो internal combustion engine नाम सी पता लग रहा है है ना इस animation को ज़र आप एक बार देखेंगे इस animation को आप आप देखेंगे यह होता है कि यहां पर देखो cylinder है ना यह क्या होता है एक cylinder होता है और cylinder के अंदर piston reciprocate करता है ना यह क्या होता है यहां पर आप देखेंगे यह एक piston है ये ले इनदर के निसके अंदर के उल् वदार पिश्टन के लिए करतै है अब सिभीस्ट के लिए मिखाने और यह इस तरह से engine के अंदर आग लग रही होगी, यह piston ऐसे-ऐसे move करता रहेगा, और इसमें आग लगती रहेगी, यहाँ से gases expand होती रहेगी, हमको work मिलता रहेगा, हमको energy मिलती रहेगी, और जिस energy की help से हम अपने vehicles को आगे चला सकते हैं, अपने scooter को दोड़ा सकते हैं, bike को चला सकत हो रहा है, किसका हो रहा है combustion? Fuel का, तो जब fuel का combustion या fuel की बर्निंग होती है, fuel की जब burning, fuel की combustion कहां पर होता है? internally होता है inside the cylinder होता है cylinder के अंदर engine के अंदर जब combustion होता है तो ऐसे engine को हम internal combustion engine के नाम से जानते हैं ठीक है तो यह diagram बनाना नहीं है सिर्फ समझाने के लिए था सिर्फ समझाने के लिए था तो देखो क्या है internal combustion engine की definition in internal combustion engine in internal combustion engine the burning or the burning or you know burning or combustion of fuel takes place inside the cylinder जब cylinder के अंदर engine के अंदर जब combustion होता है तो ऐसे engine को हम internal combustion engine के नाम से जानते हैं चलो जी अगर हम example की बात करें कि IC engine के example बताओ तो automobile engines जो होते हैं जैसे petrol engine हो गया diesel engine हो गया यह सब किसके example हैं यह सब IC engine के हैं आपकी स्कूटी में बाइक में ट्रेक्टर में कार में क्या है कि अंदर एक engine लगा हुआ है उस engine के अंदर ही तो आग लगी है उस engine के अंदर ही तो जरूरी है क्योंकि हम IC engine you know internal combustion engine को differentiate करना है डिफ्रेंस देखना है और IC engine के advantage disadvantage आपको तभी समझ माएंगे जब इसके बारे में एक मिनट हम चर्चा करेंगे इसके बारे में एक मिनट चर्चा करते हैं तभी जाकर के है हमारा जो है IC engine के differences के साथ और IC engine के advantages disadvantages आपको easily समझ माने वाले हैं कोई दिक्कत नहीं होगी आपके दिमाग में सारी चीज़े स्टोर हो जाएंगी चलो जी देखो नामसी पता लग रहा है यहां पर भी यह क्या आपका external combustion engine भाई जब engine के अंदर inside the cylinder inside the engine combustion हो रहा था तो उसको बोल रहते internal combustion engine जब engine के बाहर outside the engine क्या होगा combustion होगा तो क्या बोलोगे उसको external combustion engine in external combustion engine the combustion of the fuel takes place outside the engine engine के बाहर हो रहा है combustion तो external combustion engine है इसके example है यहां पर you know steam engine, closed gas turbine, steam power plant तो इस diagram को एक बार focus करो इस diagram को एक पर focus करो तो समझ में आएगा आपको कि combustion आउटसाइड हो रहा है combustion outside हो रहा है basically यह steam power plant का एक diagram है किसका diagram है steam power plant यह steam power plant क्या होता है और यह steam power plant बहुत बड़ी चीज होती है मतलब steam के help जहां पर electricity produce हो रही होती है steam बनती है, turbine के ओपर जाती है, turbine के blades घूमती है, वहाँ पर एक generator लगी रहती है electricity बनती है फिर वो steam condenser में जाती है condense हो जाती है, steam फिर से liquid में convert हो जाती है, फिर pump उसको boiler के अंदर भेज देता है boiler water को steam में convert कर देता है ऐसा करके कुछ होता है इस काम को करने के लिए इस पूरे plant में 4 components होते है there are four basic components त्थे हो यँ यहां पर TIM-दे को लिखा हुआ है कि ब्वाइलर यह ए boiler , ओके टो द्वआ का क्या होता है boiler का मोता है कि इस अंदर क्या जाने वाला है इसके अंदर जाने वाला है water इसके अंदर क्या जाएगा? Water जाएगा, बोलो yes or no इसके अंदर क्या जाएगा? Water जाएगा जैसे pressure cooker होता है pressure cooker में आपने पानी भर दिया अब उस पानी की क्या बन जाएगी? steam बन जाएगी, भाब बन जाएगी, वेपर बन जाएगी लेकिन उसको heat supply करनी पड़ेगी बोलो yes or no pressure cooker में पानी रखो अपने आप थोड़े ना भाब बन जाएगी उसकी? अपने आप थोड़े ना steam बन जाएगी? yes or no, उसको heat supply करनी पड़ेगी पड़ेगी छुल हचलाना पड़ेगा तो ऐसी ही क्या करना है? तो boiler भी क्या है? steam generator है ये भी क्या बनाता है, steam बनाता है इसके अंदर क्या जाएगा water और बहार क्या निकलेगी यहां से? steam बाहर निकलती है क्या निकलती है बाहर, steam बाहर निकलती है तो भही, यह boiler क्या करेगा boiler क्या करेगा, water को steam में convert करेगा लेकिन इसको heat चाहिए कि नहीं चाहिए जैसे pressure cooker में heat supply करते हो, yes अब वो heat कहां से आएगी, वो heat कहां से आएगी देखो, यहाँ पर एक लगी रहती है furnace, क्या लगी रहती है यहाँ पर एक furnace, furnace के अंदर क्या होता है fuel, furnace के अंदर fuel की क्या होती है burning होती है, air के साथ yes or no, fuel की क्या होती है यहाँ पर burning होती है, burning of fuel यहाँ पर fuel की burning होगी तो क्या मिलेगी यहाँ से, energy मिलेगी yes or no, कौन सी, fuel की chemical energy इसमें thermal energy आजमरा heat produced होगी ना, यहांते जब fuel की burning होगी, तो heat produced होगी, और यह heat कहां जाएगी? यह heat कहां जाएगी? boiler के अंदर जाएगी. तो अब एक बात बता ना मुझे, यह हमारा system है, यह हमारा system है, this is our system. आग कहां लगी है? यह engine तो हमारा यह है ना? यह हमारा engine है, आग लगी है furnace में, और furnace कहां पर है, engine के बाहर, outside the engine, तो वही हुआ हम कहा है, जब combustion, fuel का combustion जब engine के बाहर होता है, तो ऐसे engine को हम external combustion engine कहते हैं, पहले वाले case में क्या था, internal combustion engine में, आग engine के अंदर लगी थी, combustion engine के अंदर उठा, यहाँ पर आग बाहर लगी है, external combustion engine बोल रहे हैं, अब high pressure high temperature steam कहा ले जाओगे, high temperature high pressure की, high temperature high pressure की steam निकलेगी boiler से, और यह जाएगी turbine के अंदर, turbine क्या करेगा, turbine क्या होगा, इस तरह से turbine की एक shaft होती है, वहाँ पर लगे रहते हैं बहुत सरे turbine के blades, वहाँ जाकर यह steam टकराएगी, turbine की shaft rotate करेगी, turbine rotate करना start करेगी और यहाँ से मिल जाएगी आपको mechanical energy, यानि कि आपको यहाँ से work मिल जाएगा, और इस mechanical energy को further आप electrical energy में convert कर पाओगे, with the help of generator आपका काम बन जाएगा, अब steam से आपने energy ले ली, अब यहाँ से turbine से निकलेगी steam, steam ही निकलेगी turbine से, लेकिन उसका pressure down हो चुका होगा, उसका temperature down ह हो जाएगी, हैना condense हो जाएगी, condense हो जाएगी, किसके अंदर? condenser के अंदर, अब यह liquid क्या आपको, इस liquid कहा जाएगा, यह pump लगा हुआ है, यह pump इस liquid को फिर से water को, इस water को फिर से boiler में जो है, send करेगा, कौन? feed करेगा pump, यहाँ पर feed pump लगा हुआ है, इसी तरह से यहाँ और steam water steam water चलता रहेगा and my dear students यह जो आप diagram देख रहे हैं है ये plant बहुत बढ़ा होता है ये plant बहुत बढ़ा होता है आप जिस भी college में पढ़ रहे हैं कितना भी बढ़ा campus हो ऐसे बहुत सारे campus लग जाएंगे steam power plant को बनाने के लिए बहुत बड़े बड़े टर्बाइन होते हैं, बहुत बड़े बड़े आपके युनों बॉयलर्स होते हैं, बहुत बड़े बड़े, है ना, अब हमको ये बात समझ मा जाएगी, कि IC engine और external combustion engine में क्या difference होता है, अब कोई दिक्कत बाली बात नहीं है, अब मैंने काम आपका बहुत बढ़ा किए ना, तो तो भाही जब आप IC engine चूट्टू सा होता है, बहुत चूट्ञ बात बता आपकी siorno Ai iç engine जो engine लगा इत्तू सा engine लगा वह engine में, किस में? Is conducted बाईक में इत्तू इत्तू से engine होते हैं, और ये engine कितना होता है, वह बहुत बड़ा बहुत यूनों इतना बड़ा प्लांट होता है इसमें दो-तिन गाउं बस जाते हैं जी तो बहुत-बड़े-बड़े components होते हैं इसके अंदर किसके अंदर external combustion engine के अंदर यह external combustion engine यह था internal combustion engine चलो अब इसमें देखते हैं डिफ्रेंसेस अब कोई दिक्कत नहीं है मैंने अपना काम कर दिया अब आपको इजली समझ में आएगा तो EC इंजन भाई स्लेबस में लिखा हुआ है कम इनका डिफ्रेंस दोनों का तो EC इंजन यानि कि इधर मैंने लिखा external combustion engine और इधर लिखा मैंने IC engine एक चीज़ और याद रखना जब भी difference आते हैं लिखने के लिए कोशिश करना कि उसको table की form में लिखो तो convenience हो जाता है इनो convenient रहता है जो examiner आप copy check करता है उसको जितनी convenience जितना convenience आप provide करा होगे जितना अच्छा आपका way of representation होगा उतने अच्छे आपको marks मिलेंगे ठीक है कोशिश करना अगर कोई differences उसको table की form में लिखना अच्छे से लिखना ठीक है जी अच्छे number मिलेंगे आपको देखो इधर हमने इस column में लिखा EC that is external combustion engine इधर लिखा हमने IC engine यानि के internal combustion engine देखो पहला difference क्या है कि combustion of fuel takes place outside the engine कोई doubt yes or no outside होता है कि नहीं तभी तुसको बोलते है external combustion engine इसमें क्या होता है fuel combustion inside होता है next ये बल्की होता है बड़े बल्की क्यों होता है है जबकि यह light होता है और compact होता है है ना यह light होता है और compact होता है क्या IC engine है ना next high ratio of weight to power weight to power ratio इसका हाई होता है मतलब w weight upon power मतलब unit power अगर आपको produce करनी है unit power produce करनी है तो इसका weight जादा रहेगा इसका weight कम रहेगा मान लोग 1 Megawatt आपको electricity produce करनी है 1 Megawatt तो इसका weight काफी जाद हो जाएगा इसका weight कम रहेगा है ना तो इसका high ratio of weight to power रहता है next difference है in you know it can use cheaper fuels including solid fuels अरे external combustion engine में external combustion engine में combustion तो बाहर हो रहा है यहां पर कोईला जलाओ diesel जलाओ कोई दिक्कत नहीं solid form में हो आपका fuel liquid form doesn't matter जबकि आपका जो IC engine होता है ऐसे वाला जो engine होता है इसमें तो आप सिर्फ gases state में होता है fluid आपका fuel होता है या फिर वो liquid state में होता है जैसे petrol हुआ हुआ diesel हुआ या फिर कोई CNG हुई LPG हुई यहां पर ऐसा थोड़े ना कि इसमें आप कोईला घड़ दोगे स्कूटी के इंजन में बाइक के इंजन में कोईला जला दोगोई नहीं जला सकते हैं क्योंकि इसमें combustion इंसाइड इंजन हो रहा है जबकि इसमें combustion बाहर होता है फरनेस में बटी लगे भार एक यहां पर आग लगे तो वहां पर तो कुछ भी डाल दोसमें कुछ भी कुड़ा कवड़ा लकड़ी सब कुछ डाल दोसके अंदर है ना कोई दिक्कत नहीं है चलो ने तो इसलिए लिखा है यहां पर कि जो external combustion engine होता है उसमें cheaper fuel हम यूज कर सकते हैं including solid fuel पोईला भी जला सकते हो जबकि इसमें high grade का fuel होता है इसमें high grade का fuel engine की जबकि IC engine की efficiency होती है 35 to 40% जादा होती है yes or no 35 to 40% की range में होती है और यहां पर 15 to 20 की range में होती है यहां पर operation जो है silent होता है क्योंकि आग engine के बहार लगी है जबकि आपका IC engine जो होता है उसमें engine के अंदर है जुक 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 इसमें यहां पर जुए यह जाएंगे भाइस साब बिल्कुल भी हवाज नहीं करते इरिक सापके बगल से निकल के चल जाएगी हवाज नहीं करेगी ठीक है ना तो वो टाइम आने वाला है आ चुका है यूँनों बहुत बहुत ज़्यादा आप देखी रहें इलेक्टरिक वेहिकल्स टू टू विलर्स म अजिन के आप एडड़ाइच देख रहे हो विल्कुल सही बात है क्योंकि अब इसे इंजन के अंदर नंबर आफ कंपोनेंट कम होते हैं जबकी एक्स्टरनल कंबश्यं इंजन और इस टिम प्वाइलर है टर्बाइन है कंडेंसर है बहुत पुछ उच उछ के अंदर रहता जबकि it is very what you know simple system होता है, इसका mechanical simplicity होती है, next low initial cost due to absence of boiler, turbine, condenser, अरे भई इसमें auxiliary apparatus नहीं होते हैं, इसलिए इसकी जो initial cost होती है, काफी कम होती है, point number 3 कहां गया, point number 3 missing हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं, point 4 पर आते हैं, actually point number 3 यही रहा होगा, है ना, तो यह slide में इधर उधर हो गया म high efficiency than external combustion engine, बताया ता न अभी आपको मैंने, इसकी efficiency 35 to 40% होती है, जबकि external की तो 15 to 20% होती है, तो इसकी efficiency ज्यादा होती है, power to weight ratio इसका ज्यादा होता है, power to weight ratio इसका क्या होता है, ज्यादा होता है, यह भी आयता ना, difference में, difference अगर आगे, तो advantage आगे, very suitable for small power requirement applications, मानलो आपके घ electricity की जुरत पढ़ रही है, तो आप generator लाते हो कि नहीं, that is what IC engine, internal combustion engine लगा हुआ है, तो portable होता है, एधर ले जा, उधर ले जा, कोई दिक्कत नहीं है, आप external combustion engine को steam power plant को ला सकते हो क्या, और नहीं ला सकते है, तो small power की जहाँ requirement होती है, वहाँ IC engine अच्छा काम करता है, next starting time is very less, start, अरे चाबी लगाओ, आपकी गाड़ी start हो जाती है, तो starting time is very less, जबकि आपका जो steam power plant होता है, external combustion engine होता है, उसमें 24 गंटे, यूनों दो दिन, तीन दिन तक लग जाते हैं, उसको start करने में, हाँ, दो से तीन दिन लग जाते हैं, उसको start करने में, बहुत समय लगता है, ज जबकि इसमें तो चाबी मारो, within fraction of second आपकी, जो है, start हो जाती है, वेहिकल, है न, requires less maintenance, definitely, जब system complicated नहीं है, number of components कम है, तो obviously इसका जो maintenance होगा, वो भी क्या होगा, कम होगा, चलो जी, आपको मैं एक बंदा है, हमारे पास दो-तिन बंदे हैं, जो पब्लिक सेक्टर में select हुए से ONGC, और IOCL में काम कर रहे हैं, उनसे हम आपका जब interview होगा, उनसे interact करेंगे, तो आपको उसके बारे में practical जानकारी मिलेगी, बहुत सारी, ठीक है, न, इस्टिम पाव प्लांट के अंतर, बहुत, अभी आया था दिपावली पे, यूनो, दो बच्चे आया थे, एक IOCL म पुरियोती वास्तम में, ठीक है, चलो जी, लास्ट में देखेंगे, इसके disadvantages of IC engine, IC engine के disadvantage क्या है, कि variety of fuel that can be used is limited to variety of, you know, limited to very fine quality, gases or liquid state, इसमा आप कोईला नहीं जला सकते, और जो आपका steam power plant रसमें कोईला भी जला लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तो that is one of the limitation of IC engine, fuel used is very costly, इसका जो fuel होता है, वो काफी costly होता है, यानि कि like diesel, petrol, कितने महिंगे-महिंगे fuel है, है ना, next आपका engine emissions are generally high, इसका जो engine से emission होता है, engine से जो emission होता है, वो external के comparison में थोड़ा जादा होता है, ठीक है, लेकिन electric vehicles आ रहे हैं, इसका replacement, इसी का, जो emission बहुत जादा हो रहा है, दिल्ल तो ये emission की कहानी भी खतम हो जाएगी, जब electric vehicles आ जाएंगे, right, not suitable for large scale power generation, अब मानलो आपको बहुत ज़्यादा power, मानलो पूरे शहर को electricity provide करानी है, तो क्या आप generator से काम चला सकते हैं, जो अपनी शादी विवहाव में, या फिर आपके बड़े में आता है, generator को काम कर देता ह आपका, क्या किसी, अगर मानलो पूरे शहर को, पूरे जिले को, पूरे यूनो, state को अगर आपने power supply करनी है, तो क्या generator काम करेगा, नहीं करेगा, तो IC engine वहापर काम नहीं करते, तो जब large power, large scale power requirement होती है, तो these are not suitable, next, last one, in case of reciprocating internal combustion engine, noise is generated due to detonation, एक detonation phenomenon होता है, उसके अंदर, यूनो, जहाँ पर, अंदर जब combustion होता है, तो बहुत जादा वो noise produce करता है, so these, तो आज की lecture में हम लोगों ने सीखा है, कि engine को हम कैसे define करते हैं, और engine की दो कौन-कौन सी main category होती है, यूनो, combustion के basis पर हमने देखा, कि एक internal combustion engine होता है, फिर external combustion engine होता है, हमने animation के साथ समझने का परियास किया, कि दोनों में difference, दोनों के definition क्या है, फिर दोनों में difference क्या होते है, फिर हमने advantage and disadvantage देखे किसके, IC engine के, इस में से, you know, last time भी, एकर्टीव की किशाम में दो-तिन कोश्यन से हां तर छोट-छोटे पूशे गए थे तो next video lector में हम लोग क्या discuss करने वाले हैं next video lecture lecture no.2 में हम देखेंगे classification of IC engine IC engine हम पढ़ चुके हैं जिसमें combustion inside the engine inside the cylinder होता है अब उसको हम classify करेंगे next main components of IC engine IC engine के अंदर कौन-कौन से main components होते हैं जो मैंने आपको animation दिखाया था वहाँ पर कुछ components आपको दिख रहा हूँगी detail में एक एक components की बात करेंगे TDC and BDC Top dead center, bottom dead center, एक एक ट्यूम आया हुआ है bore क्या होता है, swept volume, clearance volume क्या होता है compression ratio क्या होता है, ये भी आया हुआ है है ना, तो ये next video lecture lecture number two में ये हम लोग discuss करने वाले हैं, एक बार फिर से मैं बता देता हूँ आपको जितने भी हमारे notes हैं चाहिए वो mechanical के notes हों या किसी और subject के notes जो start होने वाले हैं सभी notes आपको मिल रहे होंगे gateway classes app के अंदर तो मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ आपको play store पर जाएए, search कीजिए gateway classes, अगर अभी तक आपने download नहीं किया है तो gateway classes का app आप download कर लिजे, app का link नीचे description में, comment box में भी आपको मिल जाएगा, वीडियो को आप AKTV के जितने भी b.tech faster के students है, उनके साथ आप जरूर share करेंगे, मुझे पूरी उम्मीद है, चलिए फिर मिलते हैं, next video में, tomorrow thank you